नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम करंट अफेयर के एक और महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करेंगे। आप सभी को ये बेहतर तरीके से पता होगा कि जो भी इवेंट हमारे जीवन में पहली बार होते हैं उनकी इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा होती है। तो ठीक उसी प्रकार से करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी चीज़ें आपकी पहली बार होती हैं उनकी इंपॉर्टेंस परीक्षाओं में बहुत ज़्यादा हो जाती है और इससे ऑलरेडी काफ़ी सारे प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ में। पहला प्रश्न है कि भारत में जो पहली हवाई टैक्सी सेवा है इनमें से किस शहर में शुरू किया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण है, ऑलरेडी परीक्षा में पूछा जा चुका है, तो ध्यान रखिएगा इसकी शुरुआत हुई थी चंडीगढ़ से। कहाँ से? चंडीगढ़ से इसकी शुरुआत हुई थी। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। आप सभी को याद रखना है कि हरियाणा के जो सीएम हैं मनोहर लाल खट्टर जी, उनके द्वारा चंडीगढ़ एयरपोर्ट से इसकी शुरुआत की गई और इसका जो संचालन है वह आपके उड़ान स्कीम के तहत किया गया। तो ऑप्शन यहाँ पर ए यानी कि चंडीगढ़ होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2021 में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 3000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने? तो काफी महत्वपूर्ण है, पहले खिलाड़ी बन गए हैं कप्तान विराट कोहली। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। हालांकि इस समय जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो उस समय आपके तीन क्रिकेटर ऐसे हो गए हैं जिन्होंने 3000 रन पूरा कर लिया है। हालांकि नाम आपको पहले वाले का ध्यान रखना है क्योंकि पहले हमारे कप्तान विराट कोहली हैं, दूसरे हैं न्यूजीलैंड के मार्टिन गप्टिल और तीसरे हैं रोहित शर्मा। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा आपका करेक्ट। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आज से ही आपकी जो SSC GD का एग्जाम है उसके लिए मॉक टेस्ट भी शुरू हो रहे हैं। तो बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट है, सारे मॉक टेस्ट की आपको पीडीएफ भी मिलेगी। तो अगर आप लोग जीडी के एग्जाम को बेहतर तरीके से देना चाहते हैं तो आपको Unacademy के ऊपर मुझे फॉलो करना है और डेली इसकी जो दो क्लासेज होंगी बिल्कुल आपको उन सारे क्लासेज को ज्वाइन भी करना है। तो प्रोफाइल के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, क्लिक करिए और वहां से आप फ्री क्लासेज को ज्वाइन कर सकते हैं। Unacademy की बात करें तो इसके ऊपर आपको बहुत सारे फ्री क्लासेज तो मिलते ही हैं। इसके अलावा अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की एक सिस्टमेटिक वे में तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy का आप लोग प्लस कोर्स भी यहाँ पर परचेज कर सकते हैं। प्लस कोर्स की खास बात यह होती है कि यहाँ पर आपको भारत के सारे बेस्ट एजुकेटर मिलेंगे जिनकी सहायता से आप अपनी तैयारी को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। सारी क्लासेस की आपको पीडीएफ मिलती है, डाउट के लिए अलग से क्लास होती है तो उसमें आप अपने डाउट वगैरह पूछ सकते हैं। तो इन्हें अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिंपली यूज करिएगा मेरा कोड KV10।
इससे आपको किसी भी कोर्स पर मिल जाएगा टेन परसेंट का Discount. लेकिन अगर आपको किसी भी कोर्स के ऊपर 25 से 30 परसेंट तक का Discount अवेल करना है तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इसके ऊपर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी रेज हैंड का भी फीचर आ चुका है, यानी कि किसी भी लाइव क्लास में अगर आप प्लस के मेंबर हैं तो टीचर से डायरेक्टली बात करके अपने डाउट को पूछ सकते हैं। अगला प्रश्न है कि अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट में दस हजार रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन थी? तो ध्यान रखिएगा, पहली क्रिकेटर बन गई है मिताली राज। ऑप्शन यहां पर ए हो जाएगा करेक्ट। अब मिताली राज की बात करें तो ये हमारे महिला क्रिकेट की बहुत ही महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं, क्योंकि इन्होंने अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट में अपने 22 साल भी पूरे कर लिए हैं। इस साल इनको खेल रत्न पुरस्कार भी दिया जाएगा और ये हमारे भारत की पहली महिला हैं, दुनिया की दूसरी महिला हैं जिन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में 10,000 रन पूरा किया है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में हमारे देश का जो पहला radio over internet protocol system है, इसका उद्घाटन कहां पर किया गया? तो अच्छे से ध्यान रखिएगा, इसका उद्घाटन हुआ है कोलकाता में। ऑप्शन यहां पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो देख सकते हैं कि जो कोलकाता में हमारा श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट है, वहां पर radio over internet protocol system का उद्घाटन हुआ है। और ये मुख्य रूप से जब आपका खराब मौसम होगा तो उस स्थिति में जो हमारी जहाज होंगी उनसे पोर्ट आपका कम्युनिकेट कर सकता है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 2021 गणतंत्र दिवस में इंडियन एयरफोर्स के झांकी में हिस्सा लेने वाली पहली महिला फाइटर जेट पायलट कौन बनी? बहुत ही महत्वपूर्ण, तो ध्यान रखिएगा इनका नाम है भावना कांत। क्या नाम है? भावना कांत। और ये हमारे वायुसेना की पहली महिला हैं जिन्होंने झांकी में हिस्सा लिया, तो सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में जो पहला प्रिंस विलियम अर्थशास्त्र पुरस्कार है, इससे किसे सम्मानित किया गया? ये भी काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो ध्यान रखेंगे ये पुरस्कार मिला है विद्युत मोहन को। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। विद्युत मोहन के बारे में आप सभी को याद रखना है कि ये हमारे देश के एक युवा उद्यमी हैं। पिछले साल इनको young champion of the earth का पुरस्कार भी मिला था और इस साल इनको पहले प्रिंस विलियम अर्थशास्त्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अच्छा, इनका जो प्रोजेक्ट है उसका नाम है तकाचार, तो प्रोजेक्ट का नाम भी ध्यान रखिएगा कि तकाचार प्रोजेक्ट के लिए इनको ये पुरस्कार मिला है। अगला प्रश्न है कि विश्व का जो सबसे बड़ा मुक्त व्यापार समझौता है जिसका नाम है आरसीईपी, तो इसको लागू करने वाला पहला देश कौन बना? अब आरसीईपी का फुल फॉर्म ऑलरेडी पूछा जा चुका है। इसका पूरा नाम है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। तो अगर आपको याद हो, पिछले साल दुनिया के 10 देश साथ आए थे और उसके बाद में इन्होंने मिलकर के अन्य पांच देशों के साथ में समझौता किया था। तो ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अब क्या है इसमें मामला, देखिए इसमें आरसीईपी की अगर हम बात करें तो 10 तो हमारे आसियान के मेंबर थे, उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया, जापान, न्यूजीलैंड, चीन और दक्षिण कोरिया के बीच में एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हुआ था। तो जाहिर सी बात है, जब भी कोई समझौता होता है तो जो हमारे देश होते हैं उनको अपनी संसद से इसे पारित करना अनिवार्य होता है। तो ध्यान रखिएगा, सिंगापुर पहला देश बना है जिसको इसने कर दिया है पारित। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में दिल्ली खेल विश्वविद्यालय के पहले कुलपति के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो यहां पर नियुक्ति हुई है कर्णम मल्लेश्वरी की। इनके बारे में आप सभी को पता होगा कि हमारे देश की ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी हैं। 2000 का जो आपका सिडनी ओलंपिक हुआ था उसमें इन्होंने वेट लिफ्टिंग में जीता था ब्रॉन्ज मेडल। तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में जानी मुलाग मेडल जीतने वाले विश्व के पहले क्रिकेट खिलाड़ी कौन बने? ऑलरेडी पूछा गया प्रश्न है। तो ये हमारे हैं अजिंक्य रहाणे। क्या नाम है? अजिंक्य रहाणे इनका नाम है। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो जानी मुलाक की बात करें तो ये आपके ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान रहे हैं और इन्हीं के नाम पर इस पुरस्कार की शुरुआत हुई। तो ये मिला है अजिंक्य रहाणे को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस आईआईटी संस्थान में भारत का जो पहला टेस्टेड तिहान सिस्टम है इसको लॉन्च किया गया? ये भी ऑलरेडी पूछा गया प्रश्न है। तो ध्यान रखिएगा ये आईआईटी हैदराबाद में लॉन्च किया गया। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अब देख सकते हैं कि उस समय जो हमारे शिक्षा मंत्री थे रमेश पोखरियाल निशंक साहब, तो ये गए थे आईआईटी हैदराबाद के दौरे पर और उसी समय इनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। तो मानव रहित वायुयानों के लिए बिल्कुल ये एक सिस्टम है जिसको आईआईटी हैदराबाद में स्थापित किया गया है। तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस शहर के पिंपरी चिंचवाड़ नगर निगम ने भारत का जो पहला सोशल इंपैक्ट बॉन्ड है उसके लिए यूएनडीपी के साथ में समझौता किया? ऑलरेडी पूछा गया प्रश्न है। तो पिंपरी चिंचवाड़ नगर निगम की बात करें तो ये हमारा आता है पुणे में। कहां पर आता है? पुणे में। तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में National Council of Applied Economic Research की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी? तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इनका नाम है पूनम गुप्ता। क्या नाम है? पूनम गुप्ता नाम है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। ये देख सकते हैं ये पूनम गुप्ता हैं जो कि विश्व बैंक की अर्थशास्त्री रही थी और अब ये हमारे की पहली महिला अध्यक्ष बन गई हैं। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में जो नैसकॉम है उसकी पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है, नाम इनका है रेखा एम मेनन। अब कई बार आप में से कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, भैया ध्यान रखिएगा कि जो सोमा मंडल हैं ये हमारे सेल इंडिया की बनी है नई अध्यक्ष, ठीक है, जनवरी में बनी थी, और रेखा एम मेनन ये बन गई है नैसकॉम की। तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सितंबर 2021 में भारत का पहला 100% सोलर पावर्ड रेलवे स्टेशन कौन बना है? तो ध्यान रखिएगा ये रेलवे स्टेशन है चेन्नई सेंट्रल। क्या नाम है? चेन्नई सेंट्रल नाम है। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि चेन्नई रेलवे स्टेशन भारत का पहला रेलवे स्टेशन बना है जिसने अपनी ज़रूरत की जो ऊर्जा है उसका 100% सोलर एनर्जी से प्राप्त करना शुरू कर दिया है। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने किस आईआईटी संस्थान में भारत का जो पहला थ्री डी प्रिंटेड घर है उसका उद्घाटन किया? तो ये जो पहला थ्री डी प्रिंटेड घर है इसका उद्घाटन किया गया आईआईटी मद्रास में। कहां पर हुआ? आईआईटी मद्रास में हुआ। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि हमारे आईआईटी मद्रास से जुड़ा हुआ एक स्टार्टअप है जिसका नाम है टीवास्टा मैन्युफैक्चरिंग, और इसने इस थ्री डी घर को बनाया है। अगला प्रश्न है कि लड़ाकू विमानों के आपातकालीन लैंडिंग के लिए एक्सप्रेस वे पर दो एयर स्ट्रिप बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान रखिएगा, देखिए अगर दो एयर स्ट्रिप की बात करें तो पहला राज्य है उत्तर प्रदेश, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि जो हमारे देश में हाईवे हैं, हाईवे के ऊपर पहला एयर स्ट्रिप किसने बनाया है, तो वो बनाया है आपके राजस्थान ने इसी साल बाड़मेर में। तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा। एक्सप्रेसवे की बात करें तो उत्तर प्रदेश होगा, और अगर आपसे पूछा जाए हाईवे तो उत्तर हो जाएगा राजस्थान। तो यहां पर फिलहाल बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस देश ने विश्व की जो पहली स्वचालित ड्राइवरलेस ट्रेन है इसका अनावरण किया है? यानी कि ये ट्रेन ऑटोमेटिक चलेगी, ड्राइवर इसमें नहीं होगा, और इसका अनावरण कर दिया है जर्मनी ने। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि जर्मनी की एक कंपनी है जिसका नाम है ड्यूस बैन, इसने सीमेंस मोबिलिटी के साथ में मिलकर के पहली ड्राइवरलेस पूरी तरीके से ऑटोमेटिक ट्रेन को कर दिया है डेवलप। तो ऑप्शन यहाँ पर डी यानी कि जर्मनी होगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए लाइसेंस प्राप्त करने वाला पहला अर्बन कोऑपरेटिव बैंक कौन बना? तो काफी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा, इस बैंक का नाम है शिवालिक मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक। यानी कि ये जो बैंक है वो पहले एक सहकारी बैंक था और आरबीआई ने इसको लाइसेंस दे दिया और अब ये बन गया है स्मॉल फाइनेंस बैंक। मुख्य रूप से अगर हम लोग इस बैंक की बात करते हैं तो ये उत्तर प्रदेश में आपका संचालित होता है और इसका हेडक्वार्टर आपको सहारनपुर में देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है कि पुरुषों के टेस्ट मैच में चौथे अंपायर की भूमिका निभाने वाली पहली महिला कौन बनी? ये भी काफी महत्वपूर्ण है, तो ध्यान रखिएगा ऑस्ट्रेलिया की है क्लेयर पोलोसैक। क्या नाम है? क्लेयर पोलोसैक इनका नाम है। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं, यह, ये है क्लेयर पोलोसैक, जो कि इस साल जो आपके ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच में टेस्ट मैच हुआ था उसमें इन्होंने चौथे एम्पायर की भूमिका निभाई थी। अच्छा, एक पॉइंट आपको और ध्यान रखना है कि पुरुषों के मैच में अंपायर की भूमिका निभाने वाली भी ये पहली महिला है, तो दोनों के पॉइंट आप उसे ध्यान रखेंगे। फिलहाल ए होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारती एयरटेल ने किस शहर में भारत के पहले कंपनी के रूप में 5G का ट्रायल किया है? तो कंपनी आपकी एयरटेल है, ट्रायल इन्होंने किया है हैदराबाद में। कहां पर किया? हैदराबाद में। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में किस राज्य में भारत का जो पहला जेंडर पार्क है इसको शुरू किया गया? तो ये जो जेंडर पार्क है इसकी शुरुआत हुई है केरल राज्य में। कहां पर? केरल में हुआ। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस देश का फिल्म दल स्पेस में पहली फिल्म बनाने के लिए रवाना हुआ? तो ध्यान रखिएगा ये जो दल है वो आपके है रसिया का। कहाँ का? रसिया का था, हालांकि अब ये लौट भी आए हैं। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। मूवी का नाम क्या है? तो मूवी का नाम है चैलेंज। ये देख सकते हैं ये एक्ट्रेस हैं और इसमें आपके एक एक्टर हैं और डायरेक्टर हैं। ये लोग पहुंचे थे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर फिल्म की शूटिंग करने। तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बी आर ओ की कमांडिंग अधिकारी के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन बनी? बी आर ओ का मतलब होता है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, जिसे हम लोग सीमा सड़क संगठन के नाम से जानते हैं। और इसकी पहली जो महिला कमांडिंग अधिकारी बनी है इनका नाम है वैशाली हिवासे। क्या है? वैशाली हिवासे। तो बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि टाइम मैगजीन के फ्रंट कवर पर आने वाले पहले ट्रांसजेंडर आदमी कौन बने हैं? तो ट्रांसजेंडर की बात हो रही है तो इनका नाम है इलियट पेज। क्या नाम है? इलियट पेज इनका नाम है। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं ये है इलियट पेज जो कि टाइम मैगजीन के कवर पर आने वाले पहले ट्रांसजेंडर बने हैं। कनाडा देश के एक एक्टर हैं ये, तो ये भी ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में कहां पर भारत का जो पहला आर्द्र भूमि संरक्षण और प्रबंधन केंद्र है, उसके स्थापना की घोषणा की गई है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इसकी जो स्थापना है वो चेन्नई में की जाएगी। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो आपको बस ये याद रखना है कि जो हमारे यहाँ पर एक centre for wetland conservation and management है, ये सेटअप किया जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंतर्गत और ये आपके बनेगा चेन्नई में। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, ये भी ऑलरेडी परीक्षा में पूछा जा चुका है कि यूएई के द्वारा गोल्डन वीजा दिए जाने वाले विश्व के पहले गोल्फ खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये हमारे मिल्खा सिंह जी के पुत्र हैं, नाम इनका है जीयू मिल्खा। क्या नाम है? जीयू मिल्खा नाम है। तो यहाँ पर फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। तो गोल्डन वीजा की अगर हम बात करें तो ये 10 सालों के लिए दिया जाता है और जो हमारे मिल्खा सिंह जी के पुत्र हैं जीयू मिल्खा सिंह, इनको ये अभी वीजा दिया गया है। तो फिलहाल ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में ई कैबिनेट को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो पहले राज्य की बात करें तो ये बन गया है हिमाचल प्रदेश। क्या नाम है? हिमाचल प्रदेश। तो यहाँ पर फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। अब ई कैबिनेट का मतलब है क्या? देखिए, इसका सिंपल सा मतलब यह है कि जो भी कैबिनेट से जुड़ी हुई चीज़ें होंगी, चाहे मीटिंग की बात हो या फिर किसी प्रकार की एडवाइस वगैरह की बात हो, इन सभी की जानकारी यहाँ पर एसएमएस के जरिए या फिर रियल टाइम बेसिस पर उनको दिया जाएगा। तो ऑप्शन बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में किस देश के द्वारा उत्तरी सागर में विश्व के पहले ऊर्जा द्वीप की स्थापना की घोषणा की गई? तो ये जो पहला ऊर्जा द्वीप है ये बना रहा है डेनमार्क। कहां पर? तो ये बना रहा है आपके उत्तर सागर में। ऑप्शन यहां पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का द्वीप डेवलप किया जाएगा और टारगेट ये होगा कि जो हमारे यूरोप के लगभग 3 मिलियन लोग हैं उनको यहाँ पर ऊर्जा इसके माध्यम से प्रदान किया जा सके। तो ऑप्शन ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में किस राज्य में जो भारत का पहला थंडर स्टॉर्म रिसर्च सेंटर है उसको स्थापित किए जाने की घोषणा की गई? तो ये जो स्टेशन है वो आपके उड़ीसा में स्थापित होगा, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। तो देख सकते हैं कि उड़ीसा का जो बालासोर डिस्ट्रिक्ट है वहां पर इसकी स्थापना की जाएगी। बिजली के बारे में आप सभी को पता होगा कि उड़ीसा में आपके बिजली की घटनाएं भी ज़्यादा होती हैं, आकाशीय बिजली की, तो इसी को ट्रैक करने के लिए यह स्थापित किया जाएगा। तो बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अपने सौवें टेस्ट मैच में दोहरा शतक लगाने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी कौन बने? तो इनका नाम है यहाँ पर जो रूट। आपको पता होना चाहिए कि इस साल भारत और इंग्लैंड के बीच में एक हमारी टेस्ट श्रृंखला हुई थी, उसी दौरान जो रूट जो कि इंग्लैंड के कप्तान थे इन्होंने दोहरा शतक लगा दिया था। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस देश ने अपने पहले सौर अन्वेषण उपग्रह को लॉन्च किया? तो ये जो सौर अन्वेषण उपग्रह है इसको लॉन्च कर दिया है चाइना ने। किसने लॉन्च किया? चाइना ने। तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा करेक्ट। तो नाम भी आप लोग ध्यान रखिएगा कि चाइना के द्वारा जीहे नाम से एक सैटेलाइट लॉन्च की गई है और ये चाइना की पहले सैटेलाइट है जो कि सूर्य के अध्ययन के लिए है। तो ऑप्शन बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स की पहली महिला सीईओ कौन बनी? तो इनका नाम है यहाँ पर सुजैन क्लार्क। काफी महत्वपूर्ण है, यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स की ये पहली महिला सीईओ बनी है। तो यहाँ पर फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में पंद्रहवां शेख जायद बुक पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी? तो इनका भी नाम ध्यान रखिएगा, नाम इनका है ताहिरा कुतुबुद्दीन। क्या नाम है? ताहिरा कुतुबुद्दीन। और ये हमारी पहली भारतीय महिला बनी है जिनको शेख जायद बुक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ताहिरा कुतुबुद्दीन की बात करें तो इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था Arabic oration art and function. तो इसी के लिए इन्हें यह पुरस्कार मिला है। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में किस महासागर को पार करने वाला मेफ्लावर विश्व का पहला मानव रहित पोत बन गया है? तो ध्यान रखिएगा इसने पार किया अटलांटिक महासागर को। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि इंग्लैंड का जो आपका प्लाईमाउथ है वहां से इसने अपनी यात्रा शुरू की थी और ये पहुंचा था आपके अमेरिका में। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर ए अटलांटिक महासागर होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में राष्ट्रीय संपत्ति पुनर्निर्माण कंपनी लिमिटेड के पहले सीईओ कौन होंगे? तो इसके जो नए सीईओ बने हैं, नाम इनका है पद्म कुमार माधवन नायर। क्या नाम है? पी माधवन नायर इनका नाम है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करने वाले एशिया के पहले नेत्रहीन व्यक्ति कौन बने? तो ये आपके चाइना से हैं, नाम इनका है यहाँ पर झांग होंग। क्या नाम है? झांग होंग इनका नाम है। तो बी हो जाएगा करेक्ट। देखिए अगर हम लोग पहले नेत्रहीन व्यक्ति की बात करें तो इनका नाम एरिक वेहन मेयर है। क्या नाम है? एरिक वेहन मेयर, जिन्होंने 2001 में इसकी चढ़ाई की थी। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर चाइना के झांग होंग की, तो ये दुनिया के तीसरे और हमारे एशिया के पहले व्यक्ति बने हैं जिन्होंने इस पर चढ़ाई की है। तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में किस राज्य में भारत का जो पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर है इसको स्थापित किया गया? तो ये तो आप सभी को अब रट ही गया होगा, काफी समय से ये चर्चा में रहा है, ऑलरेडी कई एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। तो ये स्थापित किया गया है बिहार में। कहां पर हुआ? बिहार में स्थापित हुआ। तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न और भी ज्यादा महत्वपूर्ण है कि सितंबर 2021 में डीआरडीओ के द्वारा किस नाम से पहले तैरते मिसाइल परीक्षण रेंज को लॉन्च किया जाएगा? अब आप सभी को ये पता होगा कि हमारे यहाँ पर जब किसी भी मिसाइल की हम लोग टेस्टिंग वगैरह करते हैं तो वो हम लोग करते हैं या तो उड़ीसा से या फिर राजस्थान से कभी कभार करते हैं, लेकिन ये आपकी एक शिप होगी जिससे हम लोग मिसाइल का परीक्षण कर सकते हैं। तो इसका नाम है आईएनएस अन्वेष। क्या नाम है? आईएनएस अन्वेष नाम है। तो इसका उत्तर हो जाएगा सी। किसने इसको बनाया है? तो जो आपकी कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड है उसने इसको निर्माण किया है। तो ऑप्शन सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2023 तक भारत के किस शहर में पहली समुद्री सुरंग के निर्माण का लक्ष्य रखा गया है? अब कई लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको लगता है कि जो कोलकाता में मेट्रो बन रहा है अंडर वाटर वो हो जाएगा सही, लेकिन आपसे पूछा गया है सी टनल के बारे में और ये हमारा बन रहा है मुंबई में। कहां पर? मुंबई में। तो ध्यान रखिएगा बी हो जाएगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में भारत का जो पहला डिजिटल विश्वविद्यालय है इसका उद्घाटन किस राज्य में किया गया? ये भी ऑलरेडी परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। तो ध्यान रखिएगा इसका उद्घाटन केरल में किया गया। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। देख सकते हैं इसका नाम है Kerala university of digital sciences innovation and technology. तो ये आपका शुरू हुआ है केरल में, डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस संस्थान के द्वारा भारत का जो पहला स्वदेशी ट्यूमर एंटीजन है जिसका नाम है एस पी ए जी नाइन, इसके लिए एक ट्रेडमार्क प्राप्त किया गया है? तो इसका नाम है एन आई आई, यानी कि national institute of immunology. Delhi में आपको यह संस्था देखने को मिलेगी और इसी ने एस्पागनी ट्रेडमार्क प्राप्त कर लिया है। तो यहां पर फिलहाल डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में एक राष्ट्र एक मानक के अंतर्गत स्टैंडर्ड डेवलपिंग ऑर्गेनाइजेशन घोषित होने वाला देश का पहला संस्थान कौन बना? ये भी ऑलरेडी परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। तो ध्यान रखिएगा इसका नाम है आरडीएसओ। क्या नाम है? आरडीएसओ, बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो आरडीएसओ की बात करें तो इसका पूरा नाम है research design and standard organisation. भारतीय रेलवे के अधीन यह एक कंपनी है और इसको तीन सालों के लिए मान्यता दे दी गई है। तो फिलहाल बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग नेटवर्क के साथ भारत का पहला ईवी फ्रेंडली हाईवे कौन बना? यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए जहां पर आपको चार्जिंग की सुविधा उपलब्ध हो, और ये हाईवे बन गया है दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे। कौन सा? दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे। तो फिलहाल यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि नेशनल हाईवे वन के ऊपर इस प्रकार के जो चार्जिंग स्टेशन है उनका निर्माण किया गया है और ये हाईवे आपको दिल्ली से चंडीगढ़ पर देखने को मिलेगा। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि जून 2021 में स्विफ्ट जीपीआई इंस्टेंट फैसिलिटी शुरू करने वाला भारत का पहला बैंक कौन बना है? तो ध्यान रखिएगा, इस बैंक का नाम है आईसीआईसीआई बैंक। क्या नाम है? आईसीआईसीआई बैंक। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि अगर आपको आईएमपीएस के जरिए किसी भी देश से भारत में पैसा भेजना है तो दो लाख तक की धनराशि आप तुरंत भेज सकते हैं। ये सुविधा शुरू कर दी है आईसीआईसीआई बैंक ने, तो यहाँ पर सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में विश्व के पहले देश के रूप में किसने बिटकॉइन को लीगल टेंडर के रूप में मान्यता दी? यानी कि अगर अब यहाँ पर आप बीड़ी वगैरह खरीदें तो उसका पेमेंट जो है वो आप बिटकॉइन में कर सकते हैं, यानी कि कोई भी सामान खरीदिए तो लीगली आप बिटकॉइन का यूज यहाँ पर कर सकते हैं। तो देश का नाम है एल सल्वाडोर। क्या नाम है? एल सल्वाडोर इसका नाम है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2021 में किस अर्धसैनिक बल ने अपनी पहली महिला अधिकारियों को युद्ध में शामिल कर लिया है? तो अगर हम बात करें तो ये हमारा है आईटीबीपी, यानी कि जो इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस है, इन्होंने अपने महिला अधिकारियों को युद्ध में शामिल कर लिया है। तो फिलहाल डी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं दो महिला अधिकारी हैं जिनको यहाँ पर शामिल किया गया है, एक का नाम है प्रकृति, दूसरे का नाम है दीक्षा। तो ऑप्शन आपका डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2021 में कौन सा देश एआई द्वारा आविष्कार के लिए पेटेंट पाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो ध्यान रखिएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए जो आविष्कार हुआ है उसमें ये पेटेंट मिला है और ये मिल गया है दक्षिण अफ्रीका को। किसे मिला? दक्षिण अफ्रीका को। तो ऑप्शन फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। अब ज़्यादा डिटेल में आपको यहाँ पर नहीं जाना है कि क्या मामला कैसे हुआ है, बस आपको ध्यान रखना है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए डाबोस नाम का एक सिस्टम डेवलप हुआ है जिसके लिए यहाँ पर पेटेंट मिला है दक्षिण अफ्रीका को, तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित शहरों में से किस एक में देश का पहला भारतीय कौशल संस्थान स्थापित किया गया? तो ये ऑलरेडी आपके पीसीएस में पूछा गया प्रश्न है इस साल का, और ये स्थापित हुआ था कानपुर में। हालांकि ये 2016 में स्थापित हुआ था, लेकिन पूछा गया है इसीलिए मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। तो ध्यान रखिएगा ये कानपुर में बना है, ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में नोगोजी ओकोंजो इवेला डब्ल्यूटीओ की पहली महिला महानिदेशक बनी। यह महिला निम्नलिखित में से किस देश से है, यानी कि ये आपके किस देश से संबंधित हैं? तो ये ऑलरेडी कम से कम 4 से 5 एग्जाम में पूछा जा चुका है और ये है नाइजीरिया देश से। कहाँ से है? नाइजीरिया से है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। आखिरी प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसको संयुक्त राज्य अमेरिका में पहली महिला ट्रेजरी सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किया गया? ये भी ऑलरेडी परीक्षा का ही प्रश्न है, तो ध्यान रखिएगा इनका नाम है जेनेट एलन। ये भी इस साल पीसीएस में पूछा गया, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं जेनेट एलन है, जो कि अमेरिका के ट्रेजरी सेक्रेटरी बनी है अठहत्तरवें नंबर की, और ये आपकी है पहली महिला। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो इस प्रकार से जो 50 प्रश्न थे उनको हमने यहाँ पर डिस्कस किया। बाकी के जो बचे हुए आपके 50 से 60 प्रश्न हैं उनको हम लोग इसके अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में आप नीचे कमेंट में भी बता सकते हैं। वीडियो को समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, और सबसे जरूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।